एक गिलास दूध से आज रबड़ी बनाएंगे दोस्तों, बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे, कुछ सीक्रेट चीज़ इसमें यूज करेंगे दोस्तों जो आगे बताते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हमने एक गिलास दूध लिया है दोस्तों, एक गिलास दूध से ही आज रबड़ी बनाएंगे और बिल्कुल टेस्टी बनेगा दोस्तों। आप इसे एक बार बनाएंगे, बार बार बनाने का मन करेगा। अब हम चलिए एक तपेली लिए हैं, उसमें दूध को डालेंगे। देखिए हमने एक ही गिलास लिया है दोस्तों और इस तरह बॉयल होने के लिए रख देंगे। अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए बॉयल होने देंगे। तीन से चार मिनट के बाद ही थोड़ा गाढ़ा होने लगता है। देखिए इस तरह हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। इस तरह से आप रबड़ी बनाएंगे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए इस तरह हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। हम इसमें मिल्क पाउडर यूज नहीं करेंगे दोस्तों, बिल्कुल एक गिलास दूध से ही रबड़ी तैयार करेंगे। देखिए एक गिलास दूध लिया है तो ये आधा गिलास हो जाएगा। इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो देखिए थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा दोस्तों। देखिए ये कंटिन्यू चलाते हुए देखिए तीन से चार मिनट हो गया है मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए थोड़ा गाढ़ा हुआ है। अब हम इसमें कुछ सीक्रेट चीज़ यूज करेंगे दोस्तों, चलिए उसे बना लेते हैं। एक कटोरी लिया है, उसमें एक चम्मच गेहूं का आटा, ध्यान रखें गेहूं का आटा जो नॉर्मली रोटी बनाते हैं उसका आटा लिए हैं। हमने एक गिलास दूध यूज किया है तो एक चम्मच गेहूं का आटा लेंगे और इस तरह पानी डालकर घोल तैयार कर लेंगे। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोल तैयार कर ले, ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला तैयार करना है। देखिए देखिए इतना परफेक्ट है ये, बिल्कुल आटा का घोल तैयार है दोस्तों। चलिए अब हम इसमें दूध में डालेंगे। दूध को हमने तीन से चार मिनट के लिए बॉईल किया था। देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए थोड़ा तो गाढ़ा हो गया है दोस्तों। अब हम इसमें गेहूं का घोल तैयार किया था वो धीरे धीरे डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे। डायरेक्ट इसमें ना डालें दोस्तों, थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ ना पड़ नहीं पड़ेगी और इस तरह चलाते हुए रहिए। देखिए इसे डालने के बाद एक मिनट इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। देखिए ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगता है। आप सोच रहे होंगे कि रबड़ी में गेहूं का आटा, जी बिल्कुल परेशान मत होइए दोस्तों, गेहूं का आटा का टेस्ट नहीं आएगा क्योंकि गेहूं का आटा का घोल हमने डाला है जो इस तरह हम चलाते रहेंगे तो पक जाएगा, बिल्कुल टेस्ट नहीं आएगा। देखिए ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच चीनी यूज करेंगे क्योंकि हमने एक गिलास दूध यूज किया है तो एक, एक चम्मच चीनी ले, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। अब हम इसमें कुछ सीक्रेट चीज़ यूज करेंगे दोस्तों। देखिए खाने वाला सोडा, बस एक चुटकी, आप ध्यान रखिए एक चुटकी, एक चुटकी से ज़्यादा इसमें सोडा ना डालें। देखिए बिल्कुल हम जिस तरह से दिखा रहे हैं दोस्तों, बिल्कुल एक चुटकी ही खाने वाला सोडा लें और इस तरह मिलाते रहें। देखिए इस तरह अगर आप ज़्यादा इसमें खाने वाला सोडा डालेंगे तो इसका टेस्ट आने लगेगा दोस्तों, जो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा रबड़ी। देखिए इस तरह मिलाते रहें। देखिए बब्बल जैसा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा इलायची पाउडर डालेंगे। हम इसमें कुटा हुआ इलायची डाला है दोस्तों, आपके पास इलायची पाउडर है तो वो इलायची पाउडर ही डालें और इस तरह मिक्स करते हुए रहे। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है दोस्तों।
इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। देखिए ये लास्ट में इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है रबड़ी दोस्तों। ये लगभग में रबड़ी तैयार है। आप मेरे तरीका से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। मेरे घर में इसी तरह से रबड़ी तैयार किया जाता है। जब भी मेहमान आते हैं तो हम इसी तरह से रबड़ी तैयार करके मेहमान को सर्व करते हैं दोस्तों। देखिए इस तरह मिक्स करते रहे। देखिए रबड़ी तैयार है। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब हम देखिए एक कटोरी में रबड़ी को निकाल लेते हैं। देखिए ज़्यादा गाढ़ा नहीं है दोस्तों, इसे हम फ्रिज में रखेंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। अब हम ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देते हैं पिस्ता बादाम से दोस्तों। देखिए ये खाने में और भी टेस्ट बढ़ जाएगा। इसे थोड़ा देर के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। देखिए कितना परफेक्ट बना है दोस्तों। अब हम इसे थोड़ा देर के लिए फ्रिज में रख देते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं कि देखिए रबड़ी कितना गाढ़ा बना है। देखिए इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं दोस्तों, पर फ्रिज में रखेंगे तो इसका और भी खाने में मज़ा आ जाएगा। हमने दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था दोस्तों। देखिए रबड़ी कितना गाढ़ा हो गया है। ये बिल्कुल परफेक्ट बना है दोस्तों। आपको रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। Bye bye.